नमस्कार, जय हिंद। दोस्तों, आज हम बात बताएँगे आपको क्रिकेट विश्व कप जो हुआ था, बारहवां विश्व कप 2019 में, उसके फाइनल मैच की। ये मैच रोमांच की थी, इसमें हद पार नहीं कोई समझ पा रहा था कौन जीतेगा इस बार। तो क्रिकेट का जन्मदाता आखिरकार बना पहली बार विश्व विजेता। मैच भी टाई, सुपर ओवर भी टाई, फिर भी कैसे जीत गया इंग्लैंड, ये पूछ रहा था एक भाई। वर्ल्ड कप क्रिकेट इतिहास का सबसे रोमांचक मैच, उसके बारे में हम आपको बताएँगे, बहुत सारी जानकारी देंगे। जो 30 मई से 14 जुलाई तक जो वर्ल्ड कप चला था और उसमें फाइनल जो मैच हुआ था 14 जुलाई 2019 को, इस मैच में बहुत कुछ हुआ। हर किसी की सांस रोक देने वाला मैच था, रोमांच की हद पार हो रखी थी। लेकिन अधिक जानकारी का पूरी वीडियो देखें। और इस मैच में आपको बता दें, पूरे वर्ल्ड कप जो था उसमें 10 टीम थी, मुकाबले 48 हुए थे। 1975 में वर्ल्ड कप की शुरुआत हुई थी और 2019 तक 44 साल हो गए। सेमीफाइनल में पहुँचने वाली जो टीम थी उसमें भारत, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और इंग्लैंड थी। मज़ेदार बात यह है कि टॉप की जो टीम थी भारत और ऑस्ट्रेलिया, वो बाहर और निकल गई थी। न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के बीच फाइनल मुकाबला देखने को मिला और फाइनल मुकाबला ऐसा देखने को मिला शायद ही आगे ज़िंदगी में ऐसा देखने को मिले, क्योंकि इस मैच में ज़बरदस्त रोमांच हुआ, ज़बरदस्त, क्योंकि मैच भी टाई, सुपर ओवर भी टाई, फिर भी चौके छक्के की संख्या से आखिर जीत कैसे गया इंग्लैंड, हर किसी को ये हो रही थी टेंशन। तो इसके बारे में आपको और बताएँगे बहुत सारी बातें। सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह ये हुआ कि क्या न्यूजीलैंड के साथ धोखा हुआ। दोस्तों आपको बता दें, 50-50 ओवर के जो मैच थे वो टाई हो गया, सुपर ओवर भी टाई हो गया, रन आउट पर रन आउट। वाह क्या मैच था, रोमांच की चरम सीमा। अधिक बाउंड्री के आधार पर न्यूजीलैंड को हराकर इंग्लैंड ने पहली बार जीता विश्व कप। 50 ओवर में दोनों टीमों के 241 रन बनाने के बाद सुपर ओवर में भी दोनों टीमों ने 15 रन बनाए। इंग्लैंड ने 24 जबकि न्यूजीलैंड ने 16 बाउंड्री लगाई। इसके आधार पर क्रिकेट का जन्मदाता बना विश्व विजेता। सबसे बड़ा सवाल कि क्या ये ठीक है, क्या न्यूजीलैंड के साथ अन्याय नहीं हुआ? कितने मुंह उतनी बात, हर किसी के मन में यही चला था। पूर्व क्रिकेटर ने इसके ऊपर नाराज़गी दिखाई। सचिन तेंदुलकर ने कहा शायद एक और सुपर ओवर हो जाना चाहिए था। कुछ क्रिकेटर भी हो रहे कि दोनों को संयुक्त रूप से विजेता घोषित कर देना चाहिए था। सो बात की एक बात ये कि न्यूजीलैंड के साथ गलत ही हुआ और दोनों को मुकाबला जो है टाई टाई रहने के बावजूद भी उसको विजेता घोषित कर दिया। अब मिलेगा किसको क्या? विजेता जो टीम है उसको अट्ठाईस करोड़ रुपये, उप विजेता को चौदह करोड़। और जो सेमीफाइनल में जो टीमें रही थी भारत और ऑस्ट्रेलिया, उनको पाँच पाँच करोड़ रुपया मिलेगा। इसके अलावा विश्व कप का अजब गजब, विश्व कप में पाकिस्तान इकलौती टीम रही जिन्होंने फाइनल खेलने वाली दोनों टीमों को हराया, जबकि भारत इकलौती टीम रही जो दोनों फाइनल खेलने वाली टीमों से हारी। वही भारत ने पाकिस्तान को हराया। ये अजब गजब था। कौन कितनी बार पहुंचा है क्रिकेट विश्व कप के फाइनल में? न्यूजीलैंड पाकिस्तान दो बार, वेस्ट इंडीज श्रीलंका भारत तीन बार, इंग्लैंड चार बार, 1979, 1987, 1992 और 2019। और ऑस्ट्रेलिया अब तक सबसे ज़्यादा बार, सात बार विश्व कप के फाइनल में पहुंच गया दोस्तों। और उसमें से पांच बार ऑस्ट्रेलिया ने वर्ल्ड कप जीता, जो अपने आप में रिकॉर्ड है। और ये बहुत बड़ी खबर है कि ऑस्ट्रेलिया सबसे ज़्यादा बार, सात बार। कौन कितनी बार जीता विश्व कप? वेस्ट इंडीज ने दो बार, भारत ने भी दो बार, ऑस्ट्रेलिया ने पांच बार, श्रीलंका, पाकिस्तान और इंग्लैंड ने एक एक बार जो है वर्ल्ड कप जीता। और बारहवां जो वर्ल्ड कप था वो आपको बता दें इंग्लैंड ने, और सबसे पहला जो वर्ल्ड कप हुआ था उन्नीस सौ पचहत्तर में वो वेस्ट इंडीज़ ने जीता था, दूसरा भी वेस्ट इंडीज़ ने जीता, और तीसरा जो था उन नाइनटीन एटी थ्री में हुआ वो भारत ने जीता था कपिल देव की कप्तानी। तो इसके अलावा इंग्लैंड छठा ऐसा देश बना है 2019 में जो वर्ल्ड कप जीता, किसने वर्ल्ड कप जीता है। और ये क्रिकेट का जन्मदाता ऐसा पहली बार हुआ कि वो जीत पाया है। इसके अलावा आपको बताएं क्रिकेट की विशेष रोचक जानकारी दें, 2011 से पहले किसी मेजबान देश ने विश्व कप नहीं जीता था, लेकिन 2011 में भारत ने और 2015 में ऑस्ट्रेलिया ने विश्व कप जीता। विश्व कप का सेमीफाइनल पहली बार रिजर्व डे में खेला गया था भारत और न्यूजीलैंड के बीच 2019 में। क्रिकेट विश्व कप में पहला शतक इंग्लैंड के डेनिस एमिस ने 1975 में लगाया, जबकि भारतीय टीम की तरफ से विश्व कप में पहला शतक कपिल देव ने उन्नीस सौ तिरासी में जिम्बाब्वे के खिलाफ शानदार पारी खेलते हुए एक सौ पचहत्तर रन बना डाले। भारत दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है किसने 60 ओवर का क्रिकेट विश्व कप, 50 ओवर का क्रिकेट विश्व कप और 20 ओवर का क्रिकेट विश्व कप जीता। 2013 और 17 में वर्ल्ड कप के दौरान ऑस्ट्रेलिया ने एक भी मैच नहीं हारा था। और ये भी जान लीजिए, पिछले 11 वर्ल्ड कप वनडे विश्व कप में सिर्फ 8 बल्लेबाज 500 से अधिक रन बना पाए थे, लेकिन इस बार 2019 में विश्व कप में 7 बल्लेबाजों ने 500 से अधिक रन बनाए। एक विश्व कप में सर्वाधिक रन बनाने वाले कैप्टन बने केन will, Williamson ने। लगातार दो विश्व कप हारने वाली न्यूजीलैंड बनी तीसरी टीम। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें, अगला विश्व कप होगा भारत में।
आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइए और उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी। हम जल्द हाजिर होंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक आप इंजॉय करते रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।